नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स लेकिन उस तेज बारिश में वह कबूतर बहुत मस्ती में उड़ता रहा उसके पंक से टकर पेड़ का एक पत्ता तूटकर नीचे गिर गया तुरंत उस चीटी ने उस पत्ते पर चड़कर अपनी जान बचा ली बारिश रुखने के बाद वह चीटी कबूतर से जाकर बोली आपने मेरी जान बचाई है तो एक दिन मैं भी आपकी कोई ने कोई मदद करूँगी तब उस कबूतर ने कहा तुम तो जमीन में रहने वाली चीटी हो और मैं हवा में उड़ने वाला तुम इतनी छोटी सी हो मेरी क्या मदद कर पाओगी और फिर एक दिन एक शिकारी ने उस कबूतर को निशाना बनाया जब उस चीटी ने उस शिकारी को देखा तो वो उसके पास आई और उसे जोर से काट लिया शिकारी का निशाना चूग गया और वो कबूतर बच गया एक छोटी सी चीटी होकर भी उसने इतनी बड़ी मदद की तो हम इंसान होकर उससे ज़ नहीं भगवान है माँ अरी गनेश क्या मुट ऐसे कैसे गिर गया है चलो बैठ जा तुझे पट्टी बांदेता हूँ अब चल तु मेरा भैक क्यू उठा रहा है मुझे चोट लगी तो तुने मुझे पट्टी बांदी ना तो आज से तो अपनी चिंदा मत कर तेरी चिंदा मैं करूंगा ऐसे क्या देख रहा है आज से मैं चीटी और तू कबुतर चाल क्या ह expans grief क्या है क्या है क्या सस्क्रीं क्या है एक और खाएंकर के सब क्यों चुछ लगी तो तुने अपकिछ लगी तुने हमेरे पैर पार पड्टी वान्दी ती ना तू क्षास्ण तो देने और इस सारी कि दे तो बहुत मुश्कील होता है इससे पीछा चुड़ा पाना और उम्र के साथ साथ इसकी ये हरकते भी बढ़ती गई आये देखते हैं दो बाबु दो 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 बाबु दो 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 द सब सब्सक्राइब दो इमुदिढी दे दोबो ऑ सिनु ते री अंठी सूपर हीट थोड़ा थोड इलाओट न आप शुराने वाले को देखा है और लॉटाने वाले को पेली बार देख रहाूंगा तेरे जैसे बंदे को ऐसा दिखना चाहिए इस लेटेस टाइब साहब साहब मेरी शकल ऐसी हो जाएगी तो कोई मुझे भीक भी नहीं देगा येस तुझे डॉलर मिलेगा भिकारियों का सूपर स्टार साहब टी पीने का पैसा नहीं है तो पर ये टी शर्ट क्यों इस चेंज की वज़े से तिरा रेंज और बढ़ जाए मामा सिुन मां का सिर्ट रिखाऊ मामा सिर्ट रिक्न है हेलों है तो ⟉ हम गाना गांगा से लिए यह सोचा था लेकिन लाइफ can Joe यह कभी निही सोचा था ऐंए यह किया था मेरे गिरे हुए पर्स को तुने मुझे लुटता दिया जब तूने मेरी मदद की तो मैंने किसा बराबर आपका नाम क्या है बाबुजी बंदे को गनेश कहते है निकनेम जक्की दादा करके देख तू सुकूलाइप में भर तू इश्कारा है रिश्कारा ये चाल बंदे आप करके देख तू सुकूलाइप में भर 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 तू सुकूलाइप जाचू जो दिन मिले उसी बत में याए, उसकी दी हैं पकेतू, उसकी दी हैं पकेतू One hundred, one hundred, चलो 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 आरख Oh my friends, oh my friends, चलो जीलो तुम जर्या One or ten, one or ten, चलो चलो है आरहा Oh my friends, oh my friends, चलो जीलो जर्या है करो दोस्तो की Juj Juj कश्ट जब दी आये कर सोना हिम्मत से मिलेगी है तेरे को जोड़ी जिसे ही मनद मिलेगी तुमारे होस्टों को लाइब का यारो यही है पंडा को पाइजे का लो जीता आए गए जज़ता ही तुझे को सितल्पे है आए जटलमें जेंटलमें अधाय गए प्लीज सिट आउं आज आप लोगो की पुलीस ट्रेंग होने वाली है आज last class है इसलिए एक interesting character से मिलवाता हूँ उसका नाम है वैरागी वैजाक सिटी का किंग वो किसी को नहीं दिखता है कहां रहता है किसी को भी नहीं पता इसका नाम है भवानी उर्फ बैगा एक जमाने में ये वैजाक सिटी का बड़ा गुंडा था 15 साल पहले इसे मार कर बैरागी बैजाक का किंग बना बैरागी ने भवानी को किस वज़े से मारा ये किसी को नहीं पता लेकिन कहां मारा है ये सब को पता है बाई इसी निसको काट दिया आई मार दिया सब्सक्राइब को नहीं है को नहीं है सामने आता में तो मेरा गही मेरे साथ चलो यहां से तुम कि तुम वही होना जो मेरी दुकान पर काम करते थे मुझे बिल्कुल यकीन नहीं होना नहीं भाई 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 छोड़ दो मुझे मैं भी बड़ा होकर उसके जैसा ही बनूंगा तु बड़ा तो होगा पर उसके जैसा नहीं बन पाएगा उससे भी बड़ा हो गया हूँ मैं बच्पन में तुने कहता तु उसके जैसा बनेगा तम मैंने तुझे पागल समझा था बच्पन से ही तु उसकी हरकतों पर द्यान देता आ रहा है ताक कि तु पुलिस के हाथों में कभी पढ़ न जाए इसलिए पुलिस की ड्रिस पहन कर तुने उसके सारे लोगों को माल तु वाकर बहुत महान इंसान है है आज से तु आज से ही तु इस वैजाक सिटी का अकेला किंग यह रहे इस किंग को तु रे कहता है मैं कौन हूँ कल तक इस दुनिया को पता नहीं था लेकिन आज के बाद किसी को भी मेरे नाम के अलाबा कुछ भी पता नहीं होना या भगवान हो उसके ना दिखने पर ही उसका डर होता है भगती होती है आज के बाद तु अब किसी को दिखाई नहीं देने वाला सिर्फ तेरा नाम सुनाई देगा सबको इसका में ध्यान रखोंगा भवाने का खोन करने के बाद बैरागी ने ऐसा पोस्टर पूरे बैजाक पल सुनाई देगी आकाशवानी का ये विशाखा पत्नम के इंद्र है कॉंट्रेक्ट के विवाद के चलते बैरागी ने भावानी को माँ डाला शहर के गली-गली में गुंडगरती बढ़ती जा रही है साथी बैरागी का नाम भी फैलता जा रहा है किसी की नजर में नहीं हैंडल करता है ये भी हमें नहीं पता उसके खिलाब बहुत सारे केस दर्ज हैं लेकिन हम उसे पकड़ नहीं पाएं इस बैरागी की वजह से हमारा पूरा पूरा पुलिस डिपार्टमेंट परिशान है सर उसके बारे में इतना सुनकर उसे एक बार देखने की इच्छा है स क्योंकि जो भी बैरागी को देख लेता है वो बच नहीं पाता हालो हा पापा पंदर साल के बाद तु वैजाग सिटी गया है गर का काम तुमने अभी तक शुरू किया या नहीं पापा थोड़ा बीजी था इसलिए उसके बारे में भूली गया तुम कहां बीजी होगे मैं मैं यह जानता हूँ इंग्लिश के H.E.L.P यह चार लेटर जब तक तु भूलेगा नहीं ना तब तक सुद्रेगा नहीं समझ गया हालो हेलो हेलो उसका फोन ओन है फिर भी वो कोई बात नहीं कर रहा है देखो मेरी लाइफ की वाइफाई आखिर मेरा दिल कनेक्ट हो ही गया यह वाइफाई अगर वाइफ बन जाए तो लाइफ एक्दम सेट हो जाए बहुत अच्छा होगा बेटा ममा आप कल वे हम यहां लाइन पर हैं और तुम हां किसी और को लाइन मार रहा है हलो पापा ठीक से तो बेटा माबाप की आवाज भी नी सुनाई दे रही है इस बारेश की वज़े से की सिगनल मिच ना हो जाए क्या वाद ससुराल जाने के लिए रास्ता बहुत साफ नजर आ रहा है टाड़ी चलती हूँ हां हां ठीक है कंप्यूटर कल जा रही हो कराटे ग्लास यह क्या है पल्लवी लड़कियों को टीवी देखकर खाना पकाना सीखना चाहिए यह मार्शिलार्ट किस लिए बेटा टाइगर हेरन को सोसाइटी लड़कियों को हमेशा से कमजोर समझती रही है मैं इस साड़ी में तुम इदम परी लग रही हो मेरे गालों को छूने के लिए बेताब हुई जा रही हो तुझे क्या लड़की मार नहीं सकती क्या ऐसे गुस्से में जब लड़किया घूर के मुझे देखती है तो मुझे बहुत प्यारी लगती है तु सच में मुझे मारना चाहती है एक महीने बाद इसी दिल इसी वक्त और इसी जगह मैं तुम्हें मारूंगी अब मैं अपना चालेंज पूरा करने के लिए ही कराटे सीखने के लिए जा रही हूं माम देखा आपने सुन लिया आज कल ये मेरी बात बि इसको मेरा नाम भी पता है मैं सब जानती हूं गनेश तुम हर पल सी सी जी डी कैमरे के जैसे मुझे देख रहे हो ना अरे पापरे मैं इसको देखता रहता हूं ये भी इसको पता है एक बात बताव मुझे इतना प्यार करने के पीछे तुम्हारा लॉचिक क्या है लव का क्या होता है आई लव यू सो मच गनेश अरे पापरे फेस्बुक पर फ्रेंड रिक्वेस्ट करने से पहले मेरा लव एक्षप कर लिया अरे गनेश तेरी तो निकल पड़ी यार और बाई गनेश ओ तेरी ये तो उस गनपती बापा को बोल रही थी इस गनेश को नहीं गुलाब के फूल के लिए काटे का जखम तो सेना ही पड़ेगा ओके मडम आप जाई लग जाए पीछे अई डी है क्या वोटर आई डी भी है मेरे पास अंदर वोटिंग नहीं फाइटिंग चल लिए जाना है क्या अरे बाबरे मुझे गुलाब के फूल को हासिल करने के ल नदेश लगा ना चल तूखा अरे बापनेश वापस क्यूं आया मुझे देखकर साला अपना मुझ छोपाने की कोशिश कर रहा है अरे वह लगता है चला गया अच्छा उसने देखा नहीं नहीं तो अरे भाई गनेश कव आया तू मैसेज भेजा था पढ़ा नहीं मैसेज पढ़ा इसलिए तो रिसीब करने नहीं आया मुझे देखकर मुझे चुपा रहा था अरे नहीं मेरा सिक्का गिर गया था उसी को ढूंड रहा था चबनी की अकल यूज करना चोड़ और यह पता यह अरे बचपन में तेरे पहर पर पट्टी बादी थी और तूने कहा था कि तू मेरी जिंदीगी बदल देगा लेकिन तू भाग गया और मुझे नौकरी करनी पड़ रही है एक बात बता मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि तू मुझे ढूंटे-ढूंटे आया है अभी मैं त देखा है मैं उस पर से अपनी नजर हटाई नहीं पा रहा हूं तुम्हारी गर्दन अकड़ गई होगी नेगेटिव फेलो वो मेरे दिल की प्यास है और सीलो तू पानी की बोतल की तरह है मेरी मदद कर दे भाई फिर से मदद एई तेरी मदद करूंगा तो तू फिर से मु चाहिए तो फिर मैं एमडी बन जाता हूं एमडी बनना कोई खाने की चीज है तो आफिस वही बना दे या तो फिर मैं क्या करूंगा अस्पताल जाकर हिलाज करा बचपना तुझे चोट लगी थी तो मैंने तेरे पैर पे बैंडेज लगाया था आज तूने मेरे पूरे श यही है यहां कहीं चार्ज और ओफिस का मैनेजर भी अगर इसे तुने मैनेज किया तो मेरे साथ रह पाएगा यह ओफिस बाइटी लाने के लिए उटी चला गया क्या चल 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 इसकी डोपी उतार यह तुम ममी के डमी कैसे बन गए बागना आपका सर्विस फास्ट करने क इसका फ्रेंड हूं सर मैं हूँ गनेश लोगों की तकलीफ करता हूं लेस बड़ाया तकलीफ लेस करने पर तुम आफिस बाइकम काउ बाइज ज्यादा लग रहे हो काउ के बारे में तो नहीं जानता लेकिन जब पैदा हुआ तो डॉक्टर ने वह ऐसा कहा था तुम तो बहुत अच्छा मार रहे हो काम भी अच्छा करोगे ना मैं ऐसा करूंगा सर के आपकी तो खुछी का ठीका नहीं रहेगा यह कुछ ओवर ही करेगा रेंज रोवर हो सर स्पीड ठोड़ी ज्यादा इसका काम तू क्यों करना चाहता है इसका प्रट्रोल खतम हो गया सर इसका क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है मैं इस नहीं कर सकते लेट्स को अहां चल लेट्स को लेट्स को कि लॉरी के सामने तो यह नीबू है और यह लॉरी को खीच के ला रहा है कुछ तो जोल लग रहा है कि आने मास्टर के बारे में तू नहीं जानता एक दिन मास्टर ने मालगाडि रोक लिया था फिलमी तक्नीक से मालगाड़ी क्या प्लेन को भी रोक सकते जैकल हलिवुड वाली अब यह एक द्वालक टाइप हेन्टरी करेगा है जैसे हीरो करते है यह तो रिंग मास्टर लग रहा है मास्टर इतनी बड़ी लॉरी को आपने अपने लेफ्ट हैंड से कैसे रोक लिया अरे बाबु यह तो मुझे कोई भाइस चरवाने वाला लग रहा है इसे तो मैं चारा खिला-खिला के मारूंगा मैं चाहिना में था तो एक मार से चाहिना की बॉल को उसके बाद मेरी मूर्थी बन गई और दीवाल फिर से बनाई यह आपको देखकर तो सूपरमैन शर्मा जाएगा और बैटमैन डर जाएगा कामन मैं तो मर ही जाएगा अपनी इस प्यारी फिलिंग को अपने दिल में ही द दिखा दीजिए यह चगन रोमियों कुछ नहीं कर पाएगा तुमको तो कुछ आता नहीं इन लोग को भी कुछ नहीं आता है यहां किसी को कुछ नहीं आता हम जो बताएंगे वही कुंपु क्राटे तैकान डों मारलिन ब्रेंडों यस तेरी दुकान को अभी बंद करता हूँ परफेक्ट इसे बैंटिंग करने का शौक है यह नए लड़का ऑफिस बॉय है मस्टर क्लीनिंग करने आप या फिर बैटिंग करने आए हो बैटिंग करने के बाद चाहितिंग क्यों कर रहे हो बाहर बेजो इस है अभी के अभी आपको भी पेन होता है अगर सही जगा लगा तो भुरूसनी को भी पेन हो जाएगा दंड़ पकड़ना भी आता है क्या तुम्हें आता है सर लेकिन डंड़ गलाच यह पढ़ता यह नहीं पता था सर और तुम लोग दिश्कसन बग करो पहले से रून रेगुलेशन मिस्टर भेजा नहीं है क्या मेरा भेजा फ्राइंग पैन पर रखा हुआ है मैं तुम से क्या कह रही हूं और तू मुझसे क्या कह रहे हो क्या हम लोग भेजे के बारे में बात नहीं कर रहे हैं तुम ने क्लास को डिस्टर्ब क्यों किया अरे क्लास को छोड़िये हुजू और आपका फिगर ऐगदम क्लासिक है मैं क्या कहरी हूं यह है ना आपके expression का मतलब दोनों ही class के लादे मं डिफकर कर रहे हैं ना तुम क्या कह रहे हो मेरी तुम इसे जल्दी से सजा दे दो यह सुधर गया तो माफ कर देना पर यह याद रखना कि इसने मुझे होड किया है सुन लियाना सुना वाली के शुराप है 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 मैरागी का आद्मियों ते लंगाना का रहने वाला कितने का यह पैकेट 10 रुपे का भाई चल निकाल लेकिन क्यों भाई मैरागी का अधियों यह तो यह सुधर्शन डेडी नमस्ते भाई यह तो मेरे सामने सिगरेट जलाता है रह यह ना निकाल आप अमलेट बना दूंगा मैं कवन पता नहीं है क्या रह यह ना रह यह ना टेर मेडिन चाइन एक्या यह थी पिले है अब बाइक के सालेंसर पे तलवार चुपा के रखता है क्या समझता है मैं डरूंगा पहलागी का अदमी हूँ डरूंगा नहीं रहे हो गया चल दे चल चल दे आगे अफ़ता लेने का है यह रेडवाइन पी अरे गनेश तु हमेशा मुझे यही क्यों पिलाता है बच्पन में जब मेरा गला सूख रहा था तो तुन्हें अंगूर का ज्यूस पिलाया 20 साल बाद उसका क्या होगा वह सड़ जाएगा येस सड़कर उसका वाइन बनेगा अगर इसे पी योगे तो च प्रोस्ति के बीच का फारक ही नहीं मालूम है माइन पीले समझ में आएगा नहीं यहार वह अपने मैनेजर के जैसा दिख रहा है ना अधार जल्दी विर्चर पेपैंड चेटी पैन के यहां घूम रहा पिया हुआ लग रहा है तो अभी तो यहां बैटा था ना आपने प रहा तो आफिस बॉय का दारू पी रहा है यहां पर सिर्फ मैंनेजर पी सक्था ऐसा को रही एक चरहीं रूल महीं रोफ्स की पूरी लिस्ट यहां पर कि यह लिस्ट है यह यह बढ़ा होता है कही हां होता होता है इस कवरिंग मत कर इस कुंग-फु-पांडू-कराटे-श स्कुल्ब में काम करने के लिए इन सारे रून्स को स्ट्रिक्ली फॉलो करना होगा बटल दे यह लो बचाओ अमाल इस लिस्ट से मास्तर की लाइफ की मैं बैंड बजा दूँगा अपनी डार्लिंग को अपना बना लूँगा अपने इतने बड़े पेड को कैसे तोड़ा मास्टर इससे तो असली पेड और नकली पेड का फरक ही नहीं पता है यह रूली ग्रेट मास्टर आपकी बॉड़ी तो बिल्कुल ब्रैट पिट चैसी है लेकिन छोटा सा फरक है वो ब्रैट पिट है और यह बाट फिट शुट अब यह बताई आपने इतने बड़े प्लेड को कैसे किरा दिया मास्टर कराटे से सब हो सकता है यह तो कुंग फु था ना कराटे कुंग फु ताइकंडो मार्लिन ब्रैंड यह तो हॉलिवड एक्टर है हाँ वह भी मेरा शिष है तुम्हें मर्शानाट के बारे है पता है यह अखिर तुम यह करने क्या हो रूल नंबर 44 के साब साब को 11 बज़े जूस पिनाए ना तो दो ना अभी 11 नहीं बज़े तो फिर क्यों आए हो देने के लिए रूल है लेकिन आने के लिए नहीं है तुम दिस्टब क्यों कर रहे हो अँग इसे चोड़ो चलो अपना वर क इसे कर रही है तो क्या हो टाइम पर जूस नहीं प्यों के तो जूस को खताम करके से चलता करता हूं इधर ले क्या सर जी रूल नंबर 33 के हिसाब से मुझे आपसे तीन फूट दूर रहना चाहिए है ना तुम आहीं मास्टर नेक्स आपको नहीं पता है अगर आप गलती से तो मुझे आपको देख करके डरना चाहिए मुझे बहुत लग रहा है मास्टर तो फर क्लास अभी तो यह नहाएंगे अपनी जटाएं बांधेंगे फिर आएंगे बड़क गई क्या सब लोग चले अब कुछ बोलो ना हमारे क्लास चलना तुम्हें पसंद नहीं है क्या व मैं nuo क्या और तुम लाइसेंस की बात कर रहे हो जब सेंस होता है तभी दो लाइसेंस देते अनना नॉन्सेंज। उसमें भी सचुपा है डूढ़ के देख लो का आख हैक लो बात कर लो मैं हूँ गुरुओं का गुरु जोतिश में पारंगत भूत भविश वर्तमान बताने वाला जो हुआ वो बताऊंगा जो होने वाला है वो भी बताऊंगा ओ साम आपके चेहरे पर जो फायर है उसे टायर के पीछे छुपाने की कोशिश मत कीजिए जैसे आप दिख रहे हो वो हो नहीं और असल में आप जैसे हो वो आप दिख नहीं रहे गुरू की शबत खाके कहता हूँ आपकी जिन्दगी में अब मुसीबत आने वाली है क्या बखवास कर रहा है जाकर अपना काम देख मैं अपना काम ही कर रहा हूं इसे हलके में मत लो देख लिया अपने साब कवा भी काउं काउं करके कुछ कहना चाह रहा है हाँ हाँ बताओ मैं सुन रहा हूं हाँ हाँ आपकी जिन्दगी में बैड टाइम की शुरुवात हो चुकी है जिन्दगी का पहिया चित्र-विचित्र तरीके से घूमने वाला है और जो पहिये को गुमायागा वह आने वाला है बеня यह बैरागी कहा मिलेगा बारा यह मुझे नहीं पता है और यहां यह बैरागी कहा मिलेगा हागय मुझे निबता कि यह बाई यह वाई यह यह बहते हैं आलो क्या बोल रहा था था थुट भीडी पीना बॉड़ी के लिए आनी का रहा है कि यहां कोई आवाज नहीं करेगा बाइरागी का आपका एक फोटो चाहिए एक इन वाई रेडियो के आता हूं है अब लो भाई मेरा फैबर नमबर मुझे जेल के सेल में आपकी वांटेड वाली फोटो नहीं अपने सेल से लें ले में नहीं है अब बाई गलव समझ लिया मुझे बच्पन से कुछ ऐसी यादत है पकड़ वह क्या है ना मैं वार्ड मेंबर के लिए चुनाव में खड़ाओं मेरा निशान हांडी है अगर आप मेरी मीटिंग में बैटके फोटो किछवाएंगे तो उस निशान को देखकर लोग मुझे ब मेरागी को याटो रिक्षा जो बुला ले गया है अब वो आटोमाटिकली आएगा अगर खाना पकाना हो तो आग तो लगानी पड़ती है अगर वो 10 मिनिट लेट हुआ तो इसमें तेरा बटर चिकन बन जाएगा मुझे मुझे मुरका समझाए क्या बैरागी का अदमी हू अगर तुम्हें इतना जल रहा है तो फुदक के बाहर आजाओ ना जंदी से किसी को कॉल नहीं क्या तो मुर्गा बनाके खा जाएगा यह मेरा हालो अभे ओ कंट कजूरे वक्त से पहले पेदा होने होले का अभे तु ए कौन अभे तो अभे आप लगता है अपने टोन को रिंग टूंग के जैसा क्यों बदल रहा है अब कुछ नहीं है आपका एक लड़का आपको देखने के लिए बहुत तरस रहा है कहा है तु बता जल्दी फूल मार्केट के बाजू के गल्य भी हो भाई ले भाई अपने लर्खों को भेज रहा है या पर कमर के नीचे मेरा सब कुछ जलना है मुझे जल्दी से निकाल ले भाई बहुत तकलिफ हो रही है प्लीज अब हावा क्या कर रहा है निकाल दो यह अच्छा अच्छा है अच्छा न चल भाई अब चल अरे वाबने कहीं गलती से नंबर भाई को ने लग गया था फिर से एक बर कोशिश करता हूं यहीं कहीं बज रहा है रहा है नावस्ते मेरे बच्पन में मेरे मा बाप स्कूल टीचर और मेरी बीवी ने भी इतना बुरा कभी नहीं बोला इसलिए तो ने नीचे का जल रहा था लेकिन मेरा तो दिल जल रहा हूँ ए ऐ कॉंस्टेबल इसटेबर इसे हांडि के साथ हुठाके लिए चाल अज़ा है अलो एक पार आगी कहा है है हो तुम बाहर बारागी के बारे में पता कर रहा था ने इसलिए बाई ने तुझे बुलाया बैरागी किधर है बैरागी किधर है ऐसा पब्लीक में पूछता हुआ फिर राय अब बता ऐसा क्यों अरे भाई मैं इंक्वाइरी कर रहा हूं इसमें तुमको क्या प्राब्लम है उसने मेरे बाप को मारा मैं उसे खतम कर दूंगा उसके खोन सिपिता के भोटों पे तिलक हुं वाह क्या मकसद पाला है तेरी वज़या से हमें खत्रा है तू अपनी बंद कर दे पूरी तरह से मैं उसका नाम लेकर करता हूं तो प्राबलम है तो फिर मैं उसकी फोट लेकर इंक्वाइरी करता हूं फिर तो कोई प्राब्लम नहीं है лишा न है वहाग acceso मुझ़ह नहिं यह फोटो बिल्कुल उसी की है जा के ठोग डालो से ठीक है अगर मुझे टपका दिया तो तुझे बैरागी से कौन मिलाएगा हम दोनों का दुश्मन एक ही है दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है प्लीज यार फोटो दिखा ना फोटो दिखाओं तो मुझे से पहले उसे टपकाएगा उसे मारने वाला कोई भी हो उसके मरने के बाद कूरसी मेरी होगी तुझे बदला लेना है तो तु ले उससे लेकिन याद रखना तु अकेले नहीं मार पाएगा पीना मेरी मदद के आज से हम दोस्त होएं जिसकी कोई मदद नहीं करता उसकी उपर वाला करता है चल साथ में डून दें उसे अरे बच गया वेटा उसके सामने आपका सर्जुकाना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया है वहरागे के मिलने तक इसकी ज़रूरत है पस्वा मिल जाहे उसके साथ साथ इसे भी काट डालूगा मेधी इसे देखके तुम्हें क्या समझ मेनाया यहीं कि चाइना के लोग टेंगू की डर से घर के अंदर जाके चुप जाया करते थे हमारे दादा जी तलवार लेकर लाखों मच्छरों का सर काट कर चाइनीज लोगों की जान बचाई थी एक छोटा सा मच्छर उनकी यहां करदन पर बैठ गया और जब उस मच्छर की गरदन काटने शुकर ना चाहिए अगया है या सबस्क्राइब कर लोट सुछ दरोजे परना चाहिए श्रीक रहाई मास्टर पेट में सौस की ठेली क्यों बादाम नीचे ब्राकेट में ग्वालिटी बादाम देना है ऐसा लिखा हुआ है तो टेस्ट करने के लिए क्यों मेरे जीवन के साथ छो Sharp Saw ot इस ने मुची आख मारी आए मुझे आख मानने की क्या जरुवत है में सिर्फ फॉलो कर रहा हूं है कि इस्जद्दार परिवार और तो मेरा काम है एक नजर उस व्यक्ति को देखना तो जब एक आख बंद करके देखता हूं तो ऐसा लगता है जैसे मैंने उसे आख मारी हो सर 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 थोड़ी दिर पहले यहां एक आदमी बैठा हुआ था बता सकते हैं वो कहां किया कौन यही है वो आदमी यह कौन है और तुम कौन हो मुझे क्या मालू मुझे परिशान मत करो सर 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 प्लीज बताई यह दिर आती है न तुम्हें कहाना नहीं बता अज़े मेरे प्यारे चाइनीज नूडल्स ओव इतने दिनों से मैंसे में हुकूब समझ रहा था वाद करो क्यों मास्तों थर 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 काप क्यों रहा है आप ठेंड लग रही है ना तलवार है पर इससे आपको क्या तक्लिप क्यों थ्रीडी में तलवार खुमाते हैं मैंने तुझे में तुझे देखा है मुझे सच बता तुझे मार्शलाट आती है ना अरे नहीं ने मास्तों मुझे फाइन आट्स आता था तो आपको क्या लगा मास्तों इसे फिर से काट करके दिखा दो नहीं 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 तेरी तरह ग्राफिक्स यह साले चार मच्छर मेरी डालिंग को काट रहे थे इसलिए मैंने इन चारों को काट डाला मुझे तेरी नियत में अगर खोट नजर आई तो तेरी गर्दन धड़ से अलग कर दूंगा मेरे प्यार के मामले में उंगली मत गुशेड़ना गुरू है तो गुरू की तरह रह है पूरी इस्जत उतार दूंगा है यहां अच्छर कुछ ज्यादा ही है इस कॉइल को जला के सोजा थीक है आश्मान भवा अ हम तेरे बिना तुमने मेरी क्लास में ना आने के लिए मास्टर को धमकी दी है ऐसा उसने इस इंस्टिट्यूट में क्यों आए हो मेरे सपने पर कोई गोल नहीं है क्या गोल क्या गोल्ड भी है मेरे तो मेरी लाइफ के बीच में गोल की पर जैसे आ गए थोड़े दिनों पहले जो दूफान आया था तुम उस पर बच क्यों गए उस दिन में आउट उप सिटी था मार दूंगी अगर ज्यादा बात की तो चुप रहो त जैसों से तो बात करना ही बेकार है ठीक है तो इनसे बात कर लो गनेश भगवान जी मैंने सच में आप पर बनी हुई फिल्म सौ बार देखी है अगर आप मुझे अपना सच्चा भग मानते हो तो आप अभी इसी वक्त क्या इसका हाथ पैर हाट किन्नी आपे बोल्ड के सार इसे क्या हो गया जी गनेश यूर फिनिश यहाई अरे तुझे कुछ नहीं हुआ ना मुझे लगा तू तो गया मैं नहीं बल्कि वो गई शारू खान के जैसा तुन्हें मस्ताइक्टिंग किया रहे अबंदो बाजी घर भी और डॉन भी अब जाते हो गया अब तक बटर चिकन नहीं बना ते रहा रॉंग नमर प्र फोन किया तो एसाई को फोन लग गया वह साई नहीं क्रसाई है पूरे पुलिस डिपार्टमेंट ने अपनी अपनी लाटियों से करके दो डाला मुझे भाई आपने मुझे इसमें घुसाया है तो तो फोड़ हो गए नीचे खावाट बचा है भाई एक बाल बता उस दिन आपको कोई लेकर गया था का लेकर गया था तुमसे बाहरागी को देखा है क्या है कि यह फोटो दिखा कर उसे अर्जेंटली उठा के लाने को कहा है कहीं तो देखा है लेकिन याद नहीं याद अब यह मोटे इतनी सारी पी चुका अभी तक याद नहीं आ है आपको देखकर मुझे अपने दादा जी की याद आ रही है बिलकुल तुमारी तरह पूरी की पूरी बोतल पिलाते थे चकने के लिए बिस्किट खिलाया करते थे चोटे चोटे बाई क्या का बिस्किट चकन अब नहीं आ रहा है जूले पर चलते हैं कि अगर फोटो गवादी तो तेरी जान ले लूंगा बाई बिल गई से मेरा बाई दारी भी है इसकी उसे तो कोई जानता नहीं बाई इसे डूनेंगे तो कम से कम कुछ लोग बतातो देंगे बाई यहां कि अख्याक狂 रही हूं ए убाली से और इंचते हुआ पैदा हो वाहां तब से पंच मार रहा हूं इसमें कौनसी बड़ी बात है पापा यह है मेरी लाखों में एक भक्तिन भगवान जी पारवती मम्मी नहीं आई आपके साथ गणेश इसका जवाब दे दरसल मम्मी इस वक्त सीरियसली सीरियल देख रही है डिस्टब किया तो सीरियस हो जाएंगी इसलिए साइलेंट लिए आप लोगों के यहां भी केवल सब्सक्राइब या हतायुत लिया और यहां बाथ में कि यहां आए भगवान जी तुम उसटेश को जानती हो न नंसन तो आपके डदी ऐसे हाई जंप क्यों कर रहे है गानेश को ऐसा वैसा कहा तुमने इनके भगत की है इसलिए इनको हाई भीपी हो गया है पापा का परम भकत है वह अिस गरेश को इस गरेश से ज्यादा रिवर्स हो गया है मैं बिना पावर का ट्रांसफर्मर बन गया हूं मेरा पूरा पावर ट्रांसफर्मर करने के लिए तुम्हें काम करना होगा मों क्या है भगवान जी उस गनेश की खूब सेवा करके उसकी तवियत को साधारण कर दो यदि उसके हाथ पैर ठीक हो गए तो मे पैदर ठीक नहीं है तुमारी ममी ने मैसेज बजाए चलो चलते हैं आप लोग भी सेलफोन से इस्तमाल करते हैं ओनली आइफोन तुम जरा पलतो तो हम कायब हो जाएंगे आप कैसे जाएंगे भगवान जी चूहे पर बैठके जाएंगे आज चूहा तो छुट्टी पर ग रागा कर दख रहाओ कर लगा है कि अधष्य कल एक मारा में पहले चूह इसे भूल दिया तो आप क्या करने का हिराता है मैं आपकी सीवा करके आप को पहले जैसा बिल्कुल ठीक कर दूँगी कैसे करोंगी आज से मैं आपको चलने की प्राक्टिस करवाऊंगी ठीक है आपको खाना भी अपने हाथों से खिलाऊंगी मखा लोंगा तो फिर ग्राइंडर कहा है वहां पढ़ा है देखो ना यह मेरी मॉम ट्रेंड फॉलो नहीं करती ट्रेडिशन फॉलो करती है इसलिए यह मिक्सी है यह वाशिंग मशीन है विद वॉटर टैंक और यह वाक्यूम क्लीनर शुरुवात क्लीनिंग से करें अगर मेरी मा इसे काम करते वह देखती तो इसे अपने घर की बहु समझती नौक्रानी समझती उपर वाला देता है तो छपर फार के देता है थैंक यू वेलकाम आपके हाथ पैर को कुछ भी नहीं हुआ था वो क्या है कि आपको गिरते हुए देखा ना तो शॉक ट्रीटमेंट से ठीक हो गया और दौरते हुए आपको बचाने आगया है हलो हे तुम मुझे भूल गई लेकिन मैं तुम्हें नहीं भूला तुम्हारे दोस्तुम्हारा वेट कर रहे है मेरे पास आजा तुम्हारी वज़े से यह सब हुआ है उससे नहीं तुम्हें बारना चाहिए चला जा हाँ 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 तुम आओ गई हमें कबसे परिशान कर ले मुझे से बचने के लिए यह तुझे साथ ले के आई है क्या में लिडिज के लपणा को नहीं पढ़ता तुम्हारा वाइद यह तुम क्या पर चुन्हारा है अपना माबला खुद ही निप्टा हो चलो आजा यह इनका आपसी मामला दरसल क्या है कि मैंने इनसे कोई सेवायवा नहीं करवाई है बल्कि यह एक मार्शलाट की ट्रेनिंग का एहम हिस्सा है मर्द इंस्टिट्यूट में जाके मार्शलाट सीखता है लेकिन और तों को वहाँ जाने की जरूरत नहीं है फाइट सीखने के लिए घर में ही सब कुछ है जैसे सील बट्टे में चटनी बनाते हो ना पल्टे से हलवा बनाते हो ना फाइट में भी ऐसी खिलना है सबसे पहले काम करो उसको कपड़े की तरह सुखा कर उस पर क्लिप लगा दो फिर पंच मारो या बाए हाथ का चाटा मारो चॉइस तुम्हारी है आजा आजा कि आजा कि आजा आजा हम तुम्हारी है अहाँ तुम तो शूपर ओमन निकली और तुम चानते हो तुम सूपर मान हो मैं क्या क्या रहा हूं और तुम क्या क्या रही हूं हम दोनों सूपर के बारे में ही बात करें हैं मेरा डायलग मुझ पह ही प्रेम कर लिया प्रेम कर लिया प्रेम कर लिया प्रेम प्रेम कर लिया । You are my darling, oh-ling-oh-ling-oh-ling What a, what a feeling, oh-ling-oh-ling-oh-ling You are my darling, oh-ling-oh-ling-oh-ling What a, what a feeling, oh-ling-oh-ling-oh-ling Oh yeah, oh yeah You my darling, come on the way You are blazing, everything, feeling it now All my crazy feelings are racing My baby, let it go, loving it now Don't you love me, baby, no feel me Every time making the way to my beautiful world Darling, darling, feeling, feeling Come on, baby, let's settle this now Oh yeah, oh yeah Oh yeah Oh yeah Racha ne trannik mein halte kardiya Singhal gindro korabal seet kardiya My story in the kingdom mein chappen ho gaya Yet ja, re-ending mein end kardiya Back up to ho gai, tu bold kar gaya I don't match your life for long You hold the kardiya You are my darling, oh-ling-oh-ling-oh-ling-oh-ling What a, what a feeling, oh-ling-oh-ling-oh-ling You are my darling, oh-ling-oh-ling-oh-ling-oh-ling What a, what a feeling, oh-ling-oh-ling-oh-ling You are my darling, oh-ling-oh-ling-oh-ling-oh-ling-oh-ling-oh-ling-oh-ling-oh-ling-oh-ling-oh-ling-hнул-Youl कर दिल में जली नाइट वाहिए एहा है न्युदार चरादाइट थेडिया है नस रोजान पया प्रद्या थे वे लिया मैं तोर आई पती लै दिया दोनों ने धुनिया प्रहते कर लिया ओर बार भाली क्यों बैरागी आज तो बहुत कुछ नजर आ रहा है आज सुबह एक नमूना मिला जो अपने आपको बैरागी का आदमी कहता था वो मुझे ही धम काकर पैसे ले करें अपने ही नाम के खौफ से मुझे डरना अच्छा लगा बगवान कैसा होता है ये तो आइडिया लोगों को जरूर होगा लेकिन बैरागी कैसा है ये किसी को नहीं पता इसका जो नशा है वो किसी भी चीज में नहीं मिलता स्वामी सत्या इधर देख बैरागी किसी ने तुम्हारा स्केच बनाया है किसने बनाया ये पता लगा उसका हलो ये सब क्या हो रहा है सर क्या हुआ मुझे एक आदमी ने बैरागी का फोटो दिखाया और मुझे पूछने लगा कि बैरागी कौन है मेरी परिक्षा लेने के लिए आप इने किसी को भेजाता क्या तो पागल हो गया क्या मैं किसी को क्यों भेजूंगा वो अभी कहा मिलेगा मुझे नहीं पता है उसे देखेगा तो पैचान लेगा ना हाँ पैचान लूँगा तुम्हारा स्केच बनाने वालोई को 24 गंटे के अंदर लाकर तुम्हारे सामने कड़ा कर दूँगा फोटो तो नहीं मिल ले ये बाई लेकिन उसे कहां देखा ये याद आगया कहां कनक राज की दुकान के पास बैरागी को सिगरेट पीते हुए हमारे आदमी ने इसी जगे देखा था यहीं उसने मुझे फोटो दिखाई थी उसे यहीं कहीं होना चाहिए उसे आस-पास कहीं ढूनेंगे तो वो जरूर मिल जाये वहां पर बड़ी पब्ली के कट्टी है चल गया रहा है वह एक आदमी का स्केश बन वा रहा है कहता है कि जो उस आदमी के बारे में बताएगा उसे वह पचास जार देगा बचास घड़ा हाउ अब है कोई धंद कोई मेरा चलता है बता देता हो पचास घड़ा रेड़ी कर ले ऑय मेरागी कहीं हो चाल ले चाल की अए वह rust a को अंनों हां बेलकुल यही है वो उस दिन इसी को मैंने देखा वो देखो उधर वह है यह वो पॉटे अरह भाई आप हाथ में बोलो भाई कल तक उस फोटो वाले को सिर्फ में अकिला ढूंड रहा हैं लेकिन अब उसे पचास लोग ढूंड रहे हैं पीचे देख पुरी बारात खड़िये तुने जो जगे बताई वहां तो देख लिया अगर तुझे कहीं दिखाई दे तो बिना लापरवाई किये सीधा फोन करना तुना नमबर लिख ले मेरा अब है तुझे बोलना नमबर लिख एट नाइन सेवन एट वन एट वन एट हलो कौन तुम्हारा फ्रेंड हो मैं फ्रे जैसे तुम उसे मारना चाते हो मैं भी उसे मारना चाता हूँ अगर हिम्मत नहीं है उसे मारने की तुझे तो बस इतना ही पता है कि वो कैसा दिखता है बगर वो कहां रहता है ये भी मुझे मालुक है वो अपने सारे डील्स पहाड के उपर ही करता है और डील के लिए वो अल्रेडी निकल चुका है, एक सवा घंटे में वो वहां पहुंच जाएगा बैरागी, तुम्हें मारने वाला बैच वही है वही है बैरागी, तुम्हारी फोटो लेकर एंक्वाइरी करने वाला एए, उस बैरागी को मारने के लिए मैंने अपने बाप की कुलाडी पर धार करवाई है इसकी बाडी लेंग्वेज चेंज हो गई है, इसका मतलब वही है वह बैरागी पहले उसे, फिर बाद में इसे भी खत्म कर देंगे, वह खुद मौट के पास भाग कर आ रहे हैं मैरागी मेरे एक वार से दस करदने कटेंगी, तु डर जाएगा अपनी आँखें बंद कर ले सत्या झाल झाल खाईगा आँए है अअचका साइगा एक प्रकानाच क्राईगर ऑटे कि अब रहाज कि अब अब बाज कर दो रहा! एती हुआ पितल खुआ हुआ है। ल OFFICितल यह खूवर्टू भर रहुआ है। प्रील्षा प्री खूभरू ठी है। pipeline लोल कुछरा का सुऩा है, लोल करौ़ कि लुणफले लोल रूंगे हुआ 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 इतने लोग तुझे मारने के लिए ढून रहे हैं फिर भी तू सही सलामत है यह देकिन का क्या हाल बनाया मैंने आज के बाद तेरे उपर कोई भी आख उठाने की कोशिश करेगा तो उसका यही अशर करूंगा पर लोग पहुचा दूंगा उसको क्या है कि अगर मेरी कोई छोटी से भी मदद करता है तो मैं उसकी लाइफ सेट कर देता हूँ और तूने मेरी कोई मामूली हेल्प नहीं की है दोस्त आज के बाद तू मेरा गॉड है और मैं तेरा बॉडी गार्ड हूँ एक बार तू अपनी जिन्देगी की चावी मुझे दे दे फिर देख इन जैसे लोगों की जिन्देगी पर कैसे ताला मारता हूँ तू स्टेप बाइ स्टेप मेरा कमाल देखता जा यह तेरी र समझ में नहीं आता मैंने उसकी लिए किया क्या है मुझे भी ना बताये तुमने उसकी कोई मदद की मैं कोई संत नहीं हूँ जो मदद करूँगा मैं गुंडा हूँ लेकिन उसे देख करके तो ऐसा लगता है कि उसकी कोई बहुत बड़ी वजह है वो जिस से मिलता है जिस स उसकी जान पहचान है और जो भी उसके रिष्टेदार हैं उन्हें यहां लेकर आओ इंस्टिटूट खोलने के बाद ज्वाइन होने के लिए इतने सारे लोग पहली बार आये हैं बहरागी भाई ने बुलाया है चलो जैकी चैन शारुखान और मैं कहीं नहीं जाते उन्हें ही यहां लेकर आओ कैसे घरगर जाकर के सिखाने वाला मैं कुई सेफ मास्टर नहीं उन्हें सब्सक्राइब के पास तुम गये तो मिजहले आएगा और वहीजा इतुम्हारे पास आयगा तो सजा वे सब्सक्राइब तो मासराट को जुर्द वार्म उप करने से पहले ही तुम हो जाओंगे तेस्ट है यह क्या हुआ तु वैरागी को जानता है ना है कि मैं तो जानता ही हो उसका नाम सुनते ही लोग ड़ जाते हैं और वो मेरा नाम सुनके डर जाता है अगर यह पैस्जों को मैं ला देनौ समझ में आ गई तेरा ओफिस बोए गणेश कहां है अरो बाब रेतु में भी परिशान किया एक बाल बताओ भाई सिम जहां होता है और अगर उसकी लबर को एक छोटी से भी खरोच आ जाती है तो वह वहां जरूर बहुत जाता है अभी वह लड़की का कुष्टों से दूर र कर रहा है मुझ में क्या कम है भाई हमारी जवानि में घुन लगा है वेजाक सिटी में चोट रखने वाला पहला मर्दू और रबाप रे बाप इस घर में मेरी जाने मन रहती है उसके खुबसूर्ती के जितनी तारिफ नोची कम है उसकी टांगे केले के तरे जैसी है उसके मेरी बहन से कोई प्यार करता है ये बात तुम लोगों को पता होती हुए भी मुझसे छुपी रही इसका जवाब है तुम्हारे पाफ चुप हो जा तू जिसे प्यार करती है उसे भूल जा बहुत जी लिया मार डालूंगा उसे इसके अपने बाप को नहीं छुड़ा तुम मेरा क्या हाल करेगा अरे बाबरे भाई सारी भाई कसंसे मुझे नहीं पता था कि वह आपकी मैन है कुछ मुझसे गलत निकल गया तो माप करतो क्यों बैरागी इसे खत्म कर दूं किया क्या वक्राए तुम्ह उसने मेरी बहन को ट्राइक किया नहीं छोड़ूंगा मैं उसे इस बार मैं यहां आपके लिए नहीं आया हूं तुम्हें फोन करके मैंने ही बुलाया है तुम जिसे प्यार करते हो वो मेरी बेटी है तुम जिस बैरागी को ढून रहे हो वो उसकी बहन है मतला मैरागय आपका बेटा है वो क्या है यह जानने के लिए तुम्हें पास्ट जानना होगा अमस्ते हैपि मेरेडलाय थैंक यू घंक तुम्हारी एक बेटी है ना मारी तो भी शादी हुई हमारी बेटी कहां से आ जाएगी तुम्हारी शादी हुए सब्सक्राइब कि अपनी बहन के लिए दुब अच्त कि अच्छी तरह से करना तुमारी जरूरते पूरी रहें गी वरना बेरागी को देखने वाल आज तक जिन्दा नहीं बचाओ अच्छ हमारी बेटी कहाँ है इस तरह सहस्तरा के साथ-साथ यह सारी दौलत भी मुझे मिली जो कुछ भी है सहस्तरा के वज़े से उसने आज तक मुझसे कभी कुछ नहीं मागा सिर्फ तुम्हारे अलावा उसे कहीं दूर लेकर चले जाओ पेटर और शांती से अपने जीवन जीओ क्योंकि पहरागी कितना खतरनाख है यह मुझसे ज्यादा कोई नहीं जानता शहस्तरा तुम्हारा इंतिजार कर रही है कियों भाई मुझी को ढूंड रहे हो ना कितनी तकलिफ यू ले रहे हो एक कॉल कर लिया हो ता मैं खुद आ जाता है कल सुबह एंटियार सेंटर के सामने सावित्री होटल में मिल लेते जल्दी आना नाश्ता साथ में करेंगे कर हो dan कर समयार topics प्रत करा ज decentral करेंगे मेरा के? मेरा के पाहरगे मेरा के? महरागी ढगो, भगो, महरागी भगो, भगो महरागी का अद्म यूँ मै भब्रे, यही है महरागी भाई बाई नाव भाई चुप करो तब लोग वाई भाई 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 अब द्वाकूफ क्या ओलाद हो ऐसे घुर के क्या देख रहा हो बताना चाहिए था ना कि यहीं अपने भाई क्या बाई आपका पोस्टर तो ब्लॉग बस्टर है हां अस्सम से बोल रहा हूं कहां है तु एस्टी वाले जंक्शन पे तुम्हारा पोस्टर लगाने की टेंशन में हो यहां आ जाओ ना बाई वहां से हिलना मत मैं अभी आ रहा हूं नहीं वहरागी पूरी सिटी में लोग आज तुम्हें पहचान पा रहे हैं यह सब उसी की प्लानी की वज़े से हैं उसे जो भी करना था कर चुका वो अब मुझे जो करना है करके दिखाऊंगा जो मुझे नहीं पता है अब मुझे नहीं पता लेगी ना रेक और पर तुम्हारी फोटो लगा पर कहा है तुम्हारी फोटो देखके लोग ct बजा रहे हैं मुझे बढ़ा मसा हा रहा है यह कि मैं पहुंच गया तू अरे पलेट तेरा ध्यान किदर है भाई कि मैंने कहा पलेट तेरा ध्यान किदर है भाई पकड़ने के लिए इसने मेरे को ही उल्लू बनाया पोस्टर निकला ही रो ऐसा ही लगा ना भाई फोटो हो जाए यह मोटे तू भी आजा भाई अब यह फोटो को मैं इंटरनेट पे डाल दूंगा तो इंटरनाशनल लेवल पे फेमस हो जाओगे ट्विटर में ट्विट्स होंगे फेस्बुक पर लाइक्स होंगे वाट्सेप पे कहेंगे वाट्स आप जरो ताली बजाओ इसके बाद तो तुम्हारी वाट लग जाएगी पत्तब इतने फेमस हो जाओगे कि हर जगा बैरागी ऐसे शेर की तरह खड़ा हुआ मिलेगा आपको पता है लोग कवर पीच पे रहना चाहते हैं और आप हो कि लास्ट पीच पैसे खड़े हो यह मुझे अच्छा नहीं लगा वाई इसलिए आपके पोस्टर से पूरी सिटी में पप्ली सिटी कर डाली तू कौन होता है मेरे पोस्टर लगाने वाला फैन मैंने ऐसा क्या किया है क्यों फिल्मों में एक्टिंग करने वालों कोई फैन होते आपने मेरी रियल लाइफ में जान बचाई इस डेम आपका फैन हो अरे ऐसे घुर घुर के मां देखिए आपको ऐसे देखे मुझे डर लगता है तू क्या बकरा है मेरी समझ में कुछ भी नहीं आ रहा कब बचाई थी मैंने तेरी जान आप भूल गये भाई आज से ठीक 15 साल पहले उस जापानी गार्डन में उस भावानी के साथ मेरी नोगजोग हो गई थी उस दिन क्या हुआ था मुझे मारने की हिम्मत किसने की यह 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 मंने यहाह कर शारी बोलने स송 कर usted क्या मार रहे हो थो मैं अधस का फ्रेंड ना मेरे पेर पर चोट लगी थी तब इसने बैंडेज बांदी चिलना चोटी सी तो चोट लगी है दवा लगालो ठीक हो जाएगी एसे नूबॉल लेकर ला एंट कौनों तु जानता है क्या नहीं जानता हूं और अगर जानता तब भी ऐसे बात करता अगर इसे जोड़ो इसे लोगों को मार मार कर तुम बैड मैंड बने लेकिन मेरे लिए गौड मैंड बने अब किसी को भी मारने से पहले उसके आसपास वाले को पहले मारूंगा रोगो रोगो आजाओ आजाओ अरे गनेश सुनु मैंने बैंगलूरू के लिए दू टिकेट बुक किया है बैरागी कहने से पहले तुम दोनों यहां से चले जाओ इसका टिकट भी बुक करना हाँ अब यहां तेरी बैन मुझसे प्यार करती है भागने की सोच रही है मेरे साथ हिम्माद है तो रोक ले ऐसा कहूंगा यही सोच रहे हो ना सैस्त्रा तुमारी बैन है यह पता चलते ही मैंने अपने लब को लॉक अप में डाला और इसके साथ जूभी मेमरीस थी उसे मेरे लिए लिए अपने प्यार को जिया इंपर्बान किया मेरे लिए तू बहुत ज्यादा इमपोर्टेंट है लव मेरे लिए आम है और तू मेरे लिए खास है तेरी लाइफ तू मुझे सौफ दे दिंका चिका कर दूंगा ए फौक अपने फॉर बैरागी को d-ion desk चुडं उसकी जलग पाने के लिए शहर के लोग पेता है पेरागी खत्म कर तुन गर्टिखे अरे भाई टीवी तोड़ोगी क्या अरे यहां बिल भरने के पैसे नहीं प्रेंगा उसे उसे मारने से पहले उस गनेश को मारना चाहिए उसका मिने की वज़ेसे बैरागी मिस हो गया इस इस फैन को तो चालो नहीं कर पा रहें और वो तो बैरागी का फैन है उससे कैसे मारोगे भाई चुप चाप टैबलेट खालो उन दोनों की मौत मेरे ही हातों आगी नसीब खराब होता है तम ऐसा ही होता है कभी टॉर्च लाइट के जैसे किसी को नहीं दिखाई देता था लेकिन अब स्ट्रीट लाइट के जैसे रोड़ पर आ गया देखा भाई तुम्हारे बाहर आते ही हर तरफ खामूश इचा गई कवा भी काउं काउं करके उड़ गया लेकिन जाते जाते वो मुझे कुछ बता गया है उसका और तुम्हारा जरूर कोई लिंक है अब क्योंकि कवा शनी देव का वाहन है पहले यह आया तो शनी देव भी आएंगे बेरागी बाहर आके पूरे शहर में घुम रहा है अभी तक उसे किसी ने क्यों नहीं पकड़ पाएंगे सर उसे पकड़ने के लिए दिल्ली से एक विशेश ऑफिसर आ रहे हैं उ पुलिस की वर्दी में साथ चाथ शेर है वो उनकी एंट्री के बाद नो कमेंट ओनली मॉव्मेंट बैरागी हिरन तब तक जिन्दा रहता है जब तक शेर से सामना नहीं होता शेर के सामने आते ही खेल खत्म अगर मैंने गोली चलानी शुरू कर दी तो शंशान में जगें कंपड जाएगी अभी तक मैं नौसो निनान में एंकाउंटर कर चुका हूँ अरे यह कोई MRP है जो बार-बार रट रहा है अईसे ही काउंटर पे होता है इंकाउंटर जब मैं बोलता हूं तो सबको अपना म और यह कर तो कटपा और घाली डिंपा काकीवरदी पोस्में भी पाइंता है और रिक्षे वाला भी पाहिनता है अब क्या बता सभी दिखते हैं अब मेजर इतना कड़क सेलिट क्यों मारा अठारा के बाद तो सभी मेजर होते हैं आप लोग मिलिट्री का मेजर समझ रहे थे आप लोग तो ऐसे ही समझोगे ना लेडी को देखकर कैदी समझते हो पिलर को देखकर किलर समझते हो अंध्य और बहरे हो तुम कंफ्यूज मत करो सिनेमा के पोस्टर के जैसा पूरे शहर में पोस्टर लगाया है इसने अहां सुल्तान फिल्म के पोस्टर पर मैं अपनी फोटो लगाऊंगे तो क्या मैं सलमान खान मन जाऊंगा लाजिक है तो यह कौन है भाई राजू बैसिकली यह अनावरम के सेटल हो गए चिनावरम इसके पीछे गुंडे लोग भूम रहे थे यह सीची टीवी कैबरा पे रेकॉर्ड हो गया है और रेकॉर्ड को कोई बदल नहीं सकता चीची गुंडे उंडे नहीं इनके रेलेटिव्स हैं इनकी जॉइंट फैमिली है माँ, बाप, चाचा, चाची, मामा, मामी, साला, साली, बड़े भाई, छोटे भाई, भान्या और भातिजे एथन जैंसे और बहुत बड़ी फैमिली इनकी इतने लोगों को फैमिली नहीं कहते हैं मखला कहते हैं हरे वह हीरो की लाइन पर क्या पंच मारा मैंने अगर सच में फैमिली मेंबर है तो कहीं तो इसका घर होगा जहां यह अपने परिवार को साथ रहता होगा चलो दिखाओ इसका घर सर देखिए यही है इनका घर भाई राजू ब्रिंदाम मेकेनिक का काम करने वाले का इतना बड़ा घर वो क्या है ना भाई दिन में पंक्चर बनाते और नाइट में वेंचर करते अगर घर में इसकी फैमिली नहीं मिली ना तो तेरे भाई को शहर में दोड़ा दोड़ा कर मा यह बैरागी है यह भाई राजू अभी पता चल जाएगा चलो अंजर अरे चुप हो जा ऐसा बिसुरा गायक मने आस तक नहीं देखा वाले में तू शंकर कुमारू साथ दिखने में तो गोल मटोल गरनेश जी के जैसा है इसका नाम शंकर किस ने रखा इसकी मा शंकर जी क यह पैदा हो गया सर यह लोग कभी है राजा राम मोहन राम सीता राम रोट पर जाडू लगाने वाले जैसे दिख रहे हैं कभी कैसे होगा सर दिखने में ऐसे बाकी बहुत इज़दार लोग है यह मुझे तो यह कहीं से भी इज़दार नहीं दिखते बाग करता अब इस नियूमरोलोजिस्ट दरवसल यह न्यूरो लोग के बनाने के लिए राजू को मेकैनिक बनना पड़ा सर जाओ तुम लोग में सब जेंची है या लेडिज पराय मर्दों के सामने आती नहीं बहुत ही और ऐ लोग और्थोडॉक्स है तो मैं मेड मैक्स हैं हम सब एक फैमिली की लेडीज हैं तुमसे पूछा क्या वह दर असल पुलिस के सामने सच बुलना पड़ता है अब यह क्या है लगता है जैसे आइपियल जीत कर आए अधियो और यह आर्थी लेकर आई वह क्या है ना सर भाई इतनी महनत करके आये इसलिए बहन आर्थी उतार रही है भाई बिन लादेन के जैसा दिखता है और बिहन ब्रिटिश की रानी के जैसी यह क्या कॉम्मिनेशन है आप चलो भाई पहले अपना ताया पर रंते लखी भ अब यह लोग कौन है भाई के मदर और फादर है तो यह लोग कौन है बड़ी मा बड़े पापा वो लुक स्मॉल मदर मतलब चाचा चाचा बिलकुल सही पकड़े हो तुने अच्छा मैच किया यह कौन है बिजली के खंबे के जैसा हमेशा इसके पीछे क्यों खड़ा रहत है मारूती नाम है इसका हमेशा भाई के साथ हनुमान की तरह रहता है और यह कौन है यह बुद्डू मारूती अच्छा एक बात बता इतने सारे लोग अचानक यहां क्यों आ है शादी के लिए इसकी जब बख्वास कर रहा है इसे कौन अपनी लड़की देखा है डाल दू क्या दरसल क्या है आपको बहुत गर्मी हो रही ने इसलिए ठीक है इवेंट मैनेजर के जैसे सब कुछ मैनेज कर दिया अच्छा तुम इन सारे लोगों का क्या लगता है अब क्या बोलू यह मेरे होने बाले पती सर अहां यह क्या है यह तो बहुत शर्मा रही है लव मेरे जना नहीं है यहां कोई भी एक भी विष्टदार देंगे है अगर मैंने जुबान खोल दी तो तेरा काम तमाम हो जाए आपको जो भी इंफोर्मेशन चाहिए मुझसे बूचा मैं बताऊंगा पहले नीचे उत्रों तो मै चाहिए पीते पीते में आपको बताता हूं यह क्या है लेमन टी सर तो पीलो सर मैं तुझे बताता हूं कि चाहिए कैसे बनानी चाहिए आधा लिटर दूद लेकर उसे गैस पर रख दो उसमें थोड़ा सा शक्कर और चाह पत्री डाल दो जब वह अच्छी तरह से पक वह नहीं कुछ और सच बताने वाला था ना अच्छा वो चाह बनाना वह तो मैंने इसको सब कुछ बता दिया रेल इंजन का साउंड हो या चाहे फायर इंजन का साउंड हो मेरे मारने के बाद साउंड ऐसे ही होता है तुम्हें पता है मैं कौन हूँ तुझे निवीपता ह अब आपकी समझ में आ गया ना यह बहरागी नहीं भाई राजु यह क्लियर हो गया आप जा सकते हैं तुने जाने को बोला इसलिए नहीं जा रहा हूं यहां वापस आने के लिए यह बात रखना यहां जरूर आओंगा अगर मुझे सबुत मिल गया कि यह बहरागी है तो इस जालो सर अट बहाइं आपको लगता है मने यह सब कट अपास अगर किया है मिलकुल नहीं मुझे अच्छा नहीं लगता आप इस तरह अकेले रहते हैं इसलिए आपके लिए फैमिली सेट कर दी कि मेरे भाईया पहले इस घर में कभी नहीं आये थे सब तुमारी वज़े से हुआ है आम सो हापी तो इस मौके पर तुम्हें एक ट्रीट दू कैसी ट्रीट यानि मुझे लगा खाने की या पीने की होगी लेकिन यह बहुत बारू ट्रीट थी कोई देख लेता तो अब तो अब तो हमारी शादी होने वाले हैं लेकिन मैं तो समझा था कि ब्रेक अप हो गया है यह बाइव वह बात करने के लिए क्या बोला उसने तुम सब को यह इसलिए बुलाया कि यह बहरागी वाई तुमसे बात करना चाहते हैं और क्या बोला अज़ा है अज़ा है उसने बोला क्या वही तो बोला उसने उस बैक ग्राउड म्यूजिक मैं कुछ सुनाए ने दिया तो तुम लोग रोई क्यू थे मुजिक में मस्ख फील था भाई यहां यह बैक्राउंड म्यूजिक नमस्ते मास्टर जी हाँ आजा सेनु आजा माजी कैसी है आप मैं ठीक हूं बेटा है हम गाउं से आ रहे हैं यह जानकर भी हमारा बेटा हमें स्टेशन लेने नहीं आया इस बात से मुझे बड़ी खुशी है क्यों मास्टर जी मैं चारा प कहाने सुनाई थी ना चिटी और कभूतर की आज उसी कहाने पर फिल्म मना रहा है वैरागी ने उसकी जान बचाई यह बात उसके दिल पर असर कर गई थी और उसकी तस्वीर लेकर उसकी हेल्प करने के लिए घूमता फिर रहा था इसे एवाइड करने के लिए मैं अपनी लेकर भद्राचलम चला गया था पर इतने सालों के बाद भी वो बात इसे याद रहेगी यह मैंने सोचा नहीं था लेकिन उसने तो सोचा यही है उसका करक्टर पैरागी आज के दिन पूरे शहर में इसी बात की चर्चा होती रही कुछ लोग इसे ही वेरागी मान रहे हैं और कुछ लोग इसे पबिलिसेटी स्टेंट कह रहे हैं चैनल चेकरो मुझे मेरा सीरील देखना आ है मेरा चैनल लगा नहीं लगाया जल्दी लगा चार्रा प्लीज ऑंकर सत्या हां वेरागी इसी वक्त इन सबको बाहर निकालो वरना मार डालूंगा सबको कुछ दिन और छेलो बैरागी अगर कटपा को यकीन हो गया कि तुम वही वेरागी हो तब तक का सारा किया ध्यारा मिट्टी में मिल जाएगा ए तू ही उसे बैरागी बना कर बाहर लेकर आया और तूने उसे भाई राजू बना कर उसकी फैमिली भी बनाई अब आगे तो क्या करने वाला है बताथ शेर को घास खिलाओंगे तो नहीं खाएगा खिलाने वाले को खा जाएगा एक फिर तो इसा क्यों कर रहा है अपने स्टिस्फाक्शन की, यार तेरा स्टिस्फाक्शन फ्रेक्शन से भी जादा डरावना लग रहा है, ओ देख यह सब बहुत हो गया, अब बंद करिये से, यह तुम लोगों ने जितना खुरफाती प्लान बनाया है वो सब मैं एक एक करके बतातूंगा मैं अभी जाके बैरागी भाई को बताता हूं अब भी बताता हूं मैं मानसा रिसोट से भाग मैं साइज रिसोट नहीं मैंने कहा मांसा रिसाओ अब बैः सोरी बोलो आप हमारे रिजॉर्ट में आएंगे तो ड्रेंक फ्री चखना फ्री मसाज फ्री और साथ में लेडीज भी फ्री मतलब टोटल फ्री बोलो मैं कब आओ आपको जब मूड हो तब आजाईए मूड आउट हो तो चले चाहिए और रास्ते में कार में हूँ फोन रखो में पहुं क्यों भाई मुझे क्यों बुला है मुझे कुछ काम था अब तु ही तो मुझे कुछ बताने वाला था हां बॉडी मसाज के साथ ट्रींक प्री है चलो क्या तो चलेगा क्या ओके गाईज मैं चलता हूँ कटपा का फोन आया है अब जिसे फोन करता हूँ इस का बाइड मौनिंग होता है इस कटपा का नाम सुनते पंची पानी नहीं पीते आपका नाम सुन के क्यों पियेगा जब प्यास लेगे की तब पियेगा ना कहा हो घर मेही ना आप अभी बिलकुल मत आईएगा आम अभी ओड़ी घर पर नहीं हम लोग भाहर है थो तुम लोग कहाँ सुद्स भप संपार यह मर्द लोग walking करके जौगिंग करके अभी आपके साथ ४ोन पर talking करके बाजर में अंटरी कर रहें एंट्री आट्रिय्क कर रहें बडरेस बड़ा कंफ्यूजिंग है आपपको मिल भाएगा हर्ए को जानता हूं तुम लोग आउं यह बताओ मैं अभी आता हूं अब कुन सा बाजार है चाइना बजार वहां सा कहा आपने आप नहीं हो सकते फासला बहुत लंबा है बिल्कुल गलत मैं आप अभी वहीं हूँ तुम लोग आए बताओ यहां सबसी मिलती है ना हम सब्सी बाजार में सबजिया मिलती है कुलर कर फैन नहीं तुम लोग कहा वहीं रुखिए का मैं बस दो मिनुट में समाझ गया है कितनी स्पीड में जाना है अलो कटाभाजी कहां हो तुम लो आपके पीछे सर अगे देख रहा हूं हम पीछे तो आज देख रहे हैं अरे पीछे देखिये ना यहां पीछे यहां भी नहीं हो आप कहां देख रहे हैं सर, पीछे घुमकर आगे देख रहा हूं, आपको आगे देखने के लावा पीछे देखना नहीं आता है क्या, मुझे क्या तुम उल्लू समझ रहे हो, कटपपा, पीछे मुड़ के देखिया कटपपा जी, है न, अभी तो तुम लोग यहां नहीं थे अब आगे देख रहे हैं, इसलिए हम आपको दिखाई नहीं दे रहे हैं, आप पीछे मुड़कर देखा तो दिखाई दिए, हाथ में थैली देखकर तो यकीन करो सर, हम तो सबजी खरीद रहे हैं, सबजी खरीदने के लिए इतने सारे लोग क्या हुआ है, मैंने का रहा face by look as profession dress by definition eyes by identification just look like it, justification रॉन्ग है फिस्स पॉरिफिकाशन ने क्षिछल जोंची जोफे लन नोटिफिकाशन इस के लूद लूद लुकर यह लूद रिंटीएशन इस सुटतीन इरिताशन मैं एंगर विले संशेशन उन्टों एक्ष्ण I am an ocean सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर रहा है तो कैसी बात कर रहा है तो क्या कह रहा है तेरी समझ में आ रहा है मतलब यह खूनी नहीं भोला है मैं कैसे यकीन करूँ हमारे भाई राजू इतने भोले हैं सर कि विपाशा बासू को देखकर बस समझ को से पकड़ने जाते हैं आप अगर हैंज अप कहेंगे तो थमस अप या सेवन अप समझ लेंग कि यह बैरागी है यह भाई राजू मैं अभी सावित करता हूँ अगर तुझे बैरागी को मारना है तो में सबजी बाजार में आजाओ अभी अब क्लियर हो जाएगा अगर इसने हथियार उठाया तो कन्फर्म हो जाएगा ये बैरागी है उसके बाद खेल खत्म सुना अभी तर्वार उठाओगे तो कन्फर्म हो जाएगा तुम बैरागी हो यह क्या सर यह अपनी पुलिस अकेडवी की तरह भाग रहे हैं यहां सिर्फ चार पुलिस है वहां 400 पुलिस मिलेगी पहजान लिया तो काम तमाम कर दो कि अजब कर दो कर दो तक तक तुझे मार नहीं दूगा यह पीछा नहीं चाहूंगा कर दो कर दो कर दो कि दो कर दो यह वार मारें हो नहार कि अखिरए और जाल झाल स्वार भार मारें हो नहार कि भी फो पना लां याम। जय आवाए जय आवाई याइ याँ जय आव हो बंप हो बंप हो बंप कि बंप को बंप कि तो बंप खहँ कर रहा हुद खोड़ा है रपषया... खहँकरा... ख्रॉडर शाव.. क्या देख रह आ अदो? देख रहों कि पेंडिंग है या पेंडिंग करने वाली? तू देख लो अबे रोक ले कंट्रोल कर अपनी आखों को पर ना पता नहीं क्या हो जाएगा गड़ड हो जाएगी कंट्रोल क्यों वे यह लड़की तुझसे प्यार करती है और तू इंकार करता है तू दिखने मेरे जैसा लेकिन है नहीं तू मेरा डुपलिकेट है तो तू ही डबल एक्शन दिखाना ओवर एक्शन ऐसी लड़की को लाइन मारने के लिए लोग लाइन में खड़े रहते हैं और यह तुझे लाइन मार रही है पेन में जैसे क्याब चिपकता है और तू इतना गैब दे रहा है अपना एक्शन छोड़ और उसके लक्षन देख सुन पास से दूर जाने के लिए एक मिनट काफी होता है लेकिन दूर से पास आने के लिए जिन्देगी निकल जाती है जो तू बोल रहा है मुझे बिल्कुल सही लग रहा है यार चांड जैसी लड़की तुझे देख रही है और तू अपनी शकल चंद्रक्रेंट जैसी क्यों बना रहा है एक बार तेरा फॉर्म चला गया उसके बाद कितना भी किसले बहुत सही नहीं पड़ेगी अब बस करो क्यों बस करो नहीं मैं तुमसे नहीं कह रहा हूं तू लाइन मार रहा है है मैं भगा के लिए जाओं तू अंदर जाए यार अंदर क्यों जाओं तुमसे नहीं कह रहा हूं सर्व बैरागी की जिंदगी के साथ खेल रहा है और आप इतना आम से पेपर चेक कर रहे हैं यह लीजे सर उसे अभी फोन कीजिए और सब को छोड़ कर आने के लिए कहिए सर क्यों आने के लिए कहूं उससे कहूं कि जो कहानी सुनाई थी वो गलत है तुम सब को सिर्फ और कहानी की कहानी याद है पर उसे उसके शिक्षा अच्छी तरह याद है शिक्षक होने के नाते मुझे उसकी आच्रण पर गल्व का अनुभव हो रहा है गणेश के टुकडे-टुकडे करके उसे काटना होगा मेरा नाम सुनते ही पूरे शहर में तहशत फैल जा दी थी और उस पुलिस वाले के डर से मुझे भागना पड़ रहा ऐसे ही जलता रहा तो इस शेयर को चूहा बनना पड़ेगा वो इस वक्त मेरे साथ जो भी कर रहा है वो उसे बहुत भारी पड़ेगा उसकी जिंदगी में मैंने सूनामी नाला दिया तो मेरा नाम नहीं अरे वाह जो प्लान किया उसे सुनकर तू में एंटल हो जाएगा क्या कहना चाहता है तू इस पागल की बात मत सुनतो अले नली तुझे बीच में घुशने की ज़रूत नहीं है ऐसे रिटायर गुंडों को अपने साथ रखोगे तो तुम्हारा सटर जल्दी क्लोज होने वाला है त अधिर से रिंगमास्टर बन गया तो ठीक है अपनी रिंग में जा ये सही बोलो ऐसे क्या बोला तुमने अबे तू कुछ भी कर जा कुछ भी नहीं तुम्हें क्या चाहिए ये बोलो तू यहां से जा ठीक है जाता हूं भाई आपको यहां वाद बताने के लिए आया था अ किसी भी तरह से अपने सारे लोग उसकी बाते मानने लगे हैं तो फिर बाहर से आद्मियों को बला लगता ही एक कवाली का बैच भाई को छोड़ेगा नहीं पाई के उतने से पहले इन्हें सुलाता है क्या ने भाई को मारना आया था क्या मेरे उते भी नहीं मार पाएगा तेरे मेरे पंच की बालेडिटीब बहुत है या लाइम पर लग जाए मैं कैसे मार रहा हूं तुम लोग कैसे ओड़ रहे हूं मेरी समझ में नहीं आ रहा है यह टकले मैंनच से सीड़ी चड़कर उपर आया ना शॉटकट से भेज देता हूं तुझे इंजॉय दी एंटी ग्रैविटी इफेक्ट यह सारी भाई वो कपाली के छोकरे लोग आपको मारने के लिए फिर से आये थे आपको डिस्टब ना हो इसलिए उन्हें सुला दिया मुझे नहीं गणेश यह सब तुझे मारने आये हैं इन लोगों को मैंने ही भुलाया है अगर मैं मर गया तो आपको बचाएगा कौन मैं आपके बैक्बोन जैसा हूँ यह सब लाइटली लोग जाव सोजा ओके मैंने बोला सोजा यह मेरे लिए बैक्बोन नहीं बैक्पेन है इसे अभी खत्म करता हूँ नेताओं के जहांसे में आकर वोट डालने वाला में वोटर नहीं हूँ शूटर हूँ तुम्हारी आखों का गुस्सा बता रहा है कि तुम्हीं बैरागी हो इतने दिनों तक मैं इसी सीन का वेट कर रहा था अब तुम्हारा सीन खत्म हो गया समझे यह तो सिर्फ ढरा रहा था अब तुझे अंदर टालूंगा अपी बर्थ डे टू यू आपी बर्थ डे टू यू माई डियर आप इंग्लिश में सब्सक्राइब बड़ी चाहिए और बड़े को काटने के लिए बड़ा हत्यार भी तो चाहिए ना प्रश्न चाहिए जितना भी बड़ा हो जवाब तेरा सलल होता है तेरा बस चले तो तु दाउद इब्राहिम को भी जौन इब्राहिम बना देगा केक काटने का टाइम हो गया अशर भाई काटो ना ऐसे क्यूं देख रहे हो भाई हर साल आप अपने बड़्डे में केक तो काटते ही हो ना कमाउन कट इट अपनी बहन को और अपनों को पहल और उनके आशिरवाद लेलो जल्दी अरे यह सेंटिमेंट है या मैनेजमेंट है अरेंजमेंट है इंजॉइमेंट सार आवाई इनको भी खिलाओ बुलेट से तुम्हारी तस्वीर बनाई है मुझे केक और जोक दोनों बिल्कुल पसंद नहीं फिलाल इस वक्तों तू मु बार आता रहूंगा फालो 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 यू यह फेकू के रियक्शन से आप रिलेक्स रहो जाओ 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 यह बबर शेर यह तेरा कैसा बड़े सेलिबरेशन है तु इतना हट्टा कट्टा मजबूत आदमी है लेकिन तुम्हारा दिमाग अभी भी बच्चों जैसा है तुम्हें पता है ना वह तुम्हें कितना बेवकुब बना रहा है जा फिर तुम्हें उस बारे में कुछ भी अब तु जो कहेंगा मैं यकीन करूंगा अब बोल है एपी बड़े टू यू बड़े के बचकलू क्या बटर शकॉट इसके डेथ डे का प्लैन किया तो उसने मेरा ही बर्थडे प्लैन कर दिया मेरी फेलिंग्स से तुसे कोई मतलब ही नहीं उसके मन में जो आता है वो करत दिखा रहा है उसके प्यार के नाटक से मैं परेशान हो चुका हूँ मैं उसे मारना चाहता हूँ पर कुछ और ही हो रहा है उसका गुस्सा बढ़ाने के लिए उसे जबरदस्ट चूट पहुंचा नहीं होगी उसके माबापको खत्म करता हूँ मुझे आने में थोड़ी देर होगी मुझे एबियन कॉलेज में एक एक्जाम के इन्विजिलेशन के लिए जाना पड़ रहा है तुम कॉलेज में ही आजाओ हम वही से फंक्शन में चले चले चलेंगे ठीक है वही आजाना अजिए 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 जितना जानता हूं उतना ही लिखाओं बागी का आप समाल लीजिएगा यापके पास पर्ची को दें जी के लिख है न चल्दी रिखा दो या प्लीज भाइया प्लीज बैया प्लीज पर्ची किया इतनी जल्दी होगे तो परसे इंडारा थो ग। मर गया तो स्टॉप राइटिंग हैंड ओवर यूरा अंसर शेट्स बेटा तुम अभी एक्जाम दे रहे थे ना कहां जाना है पेट्रोल खत्म हो गया लगते आजाओ मेरी गाड़ी में आकर बैठ जाओ क्यों बेटा एक्जाम तो ठिक गया ना क्या हुआ ऐसे क्यों घूर रहे हैं तुम मुझे बहुत देर इंतजार करना पड़ा अरे बापरे चली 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 बहां की सारी अरेंज्मेंट्स हो गई हैं लेकिन इंगेजमेंट रिंग तो हमारे पास है जी क्यों इतनी टेंचन ले लिए ते सई जैवार को आव सबाजाओ अहां संभलता चड़ू हां आजा बेटा मेरी पास बहुत ज्यादा समान है इसे तू पकड़ ले बूड़ी हो गये ना ज्यादा वजद नी उठाय जाता अससे पकड़े रहो बेटा तुम यहां क्या कर रहे हो यह क्या वाई एक्जाम हौल से मैरेज हौल तक आपको गाड़ी में बिठा कर लाया गया अभी आप यंग हो आपका इंगेजमेंट हो रहा है ज़रा देखो तो सही कि दूले वालों की तरफ से मेरे माबाब आपको यहां दूला बना कर लेकर आए पर मेरा इंगेजमेंट क्यों अब फिर से गैरेज ने चले जाए इसलिए आपकी मैरेज सेट की है वर्थडी में जैसे केक काटते हैं वैसे ही टुकडे-टुकडे कर दूंगा मैं खटम कर कम आम ऑबिक्ति तो respects मुझे स्फना आया भाइंक की दूमदाम से शाधि हुई उनके बच्चे हो गयां कहरेते सुभा अंकी शादि नहीं तो मुझे मात ऐंगे इसके शादी तै हो गई ये विचारियों के जब शादी हो सकती है तो ससम Sinn cheesecake की शादी क्यों नहीं हो सकती लड़की कब बाप कौन है सारे अरेंजमेंट बिल्कुल पुकता है ना आप ऐसे गैद आपको कोई दूला नहीं समझेगा शादी में काम करने वाला समझेगा जल्दी से कबड़े बदलोर चलो अब देखना यह है कि यह शादी कैसे होगी हां थांक्स सर जी क्योंकि शादी तो आप ही करवाने वाले हो मैंने क्या कहा और यह क्या कह रहा है टाइम हो रहा है दमाद जी कहा है वह रहे हैं तो यहां पर जितने भी लोग हैं उन सब पर अपनी नज़र रखो मुझसे बचकर तुष शेर के मुँमें चा रहा है पता है वो कौन है सी वी आई चीफ नाम है नाग भुषन कुछ भी अगर गरबड के तो बुलेट सिधे अंदर वह फायर ब्रैंड है तो मैं फायर एंजीन हूं भाई मिस्टर भाहिराजु इस इस माइफामिली अबारे भाई सिर्फ भाहिराजु ही नहीं है भाहिराजु बी ए, एम्मे, एम्बी ए, एम्कॉम, ए मेरी बेटी भागी लक्षमी अगल विगण वागया से टी ओली शूटिंग जाड़ी यह मुझे बहुत पसंद आया एक बार शूट करके देखो प्लीज जाड़ी शादी के बार शूट कर देना आखिर जाएगा कहां यह हमारा घर जमाई बनने वाला है असा लग रहा है मे वह तुम्हारा नॉलेज़ टेस्ट करने वाला है ओके वह कुछ भी पूछे आप टेंशन मत लेना वाट हू वाई येस नो सिर्फ इतना बोल देना बाकी मां संबाद लूँगा हसा् करेंना वर्फ कर टेंशन मतलो भाई रिडी फाई the steam engine का अविशकर किस किया कि वोट्स नृइस्टेम एंचिंश एविष्कार येम्स वॉट्स निक येपी रहते हैं इम Alrighty no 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 snow यहां टाफ पूछिए ना प्लीज इंडिन कॉंगरेस के स्थापना किस ने की हुं कॉंगरीस के स्थापना दॉअ को डॉल लगता है लगता मैं खोने को भलत से डर लगता है कि अब सकराओ ना इंटर्विय खुछ कर लों डवी तो अब ब्लैंग रेंज में है न अलाEMA से शूट कुर सकते हो बैटो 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 बैट беспटो दैखार निया कि अन करने के बाद स्टेज पर आया हूं यहां कौन सी मुश्किल है बताओ कौन सी स्टेप देखना चाहोगे वीना वाला स्टेप दिखाऊगे ताओ पुराना स्टेप कर रहे हैं भाई अभी नय वाला दिखाएंगे तांस बड़ा आसान होता है तुम तो मे sìकानेक हो ना पंक्चार बनाते वक्त रिंब निकालकर बोल्ट निकालते हैं ना आँ, पंचर बनाते वक्त, अवा भरते ना, आँ, हलका हलका पिछवाड़े को हिलाते रो, ऐसे, बस हो गया ए, सिर्फ वो लोग ही रांस कर सकते हैं, हम लोग नहीं कर सकते क्या क्या है कि भीड़बार बस ज्यादा है ना, तो हम लोग दूसरे लोकेशन पर जाते हैं ओके कुड़ी ने को हसी है, कमर उसकी छपिस है, जान मारे आता से, तिल चुराएं मजे से पहसर के दा श्यक आखे तुम्ब य जोनुब Α-ड़जों डाज होटों स logos पुन्दा मिला स्पसे लगट शब Sum3 sum4 द्यवने पहसे प्षें प्र्तिया lonely Wiisly. यंदम मेरे फटाक से भी शक अ καना है तेरा बता दे कुड़ी तु है सपर तौपले दिल का तु लैप तौपले तेरी भी स्थीर सपर है चल्पा तेरा पपल है कर देथ चु करद चु कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ नंग दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो करदे टीजिव से झीक्डी के से हैं चिली हौट सी यक्खुले उए लिप्स तरकंध कारे मिक्स अग्या उंप इस पिकालग तिकलेगा जरा एक चिन से आउच्छो राजू तुछी को यक्चो राजू तुछी को टेरी हर बाती सूपर है, अपनी मिला काती सूपर है, तेरी माचो बड़ी सुपर है, तुमेरा तेम से बहुत है तुमेरा ठीज ची बहुत है मैं से, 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 आदाबज है कहा हम तो इिष्क भूर भी है ऐसा तेरा कहना तू मैं शमने कन्द कत sot कि यह क्या है अरे बेड़ा नमाजी कहां गाइब हो गए क्या हो रहा है सास्त्रा वो लग भाईया कमार रहे हैं मौत के पास पेरागी तुम्हारी जान है ना यहां तुम्हारी जान जा रही है जंदी से आजा वर्ना उसके लाश भी नहीं मिलेगी कर दूलёт है कर दो When कर दो कर दो कर दो दिल की धड़कनों के साथ यही सोचता रहा कि मैं तुझे कैसे मारू आज मिला है तू सोरे हिसाब चुकता करूगा तुझे मारने के लिए मुझे अपने दुश्मन से हाथ मिलाना पड़ा हेल्प के नाम पे हेल दिखाएगा तू यह सब मैंने आपको खुश रखने के लिए किया है भाई तू मरेगा तब मुझे खुशी मिलेगी अब यह मर चुका है इसे भूल जा तू यह क्या क्या तूने दोखाएग अर्ट अटैक से भी टेंजर होता है यह तुम्हारा नहीं हमारा है इसके रहते तुझे मारना मुश्किल था इसनिये इसे तेरे ही हाथों मैंने आज मरवा दिया अब तेरा काम हो चुका वेरागी अब इस सीटी का मुश्किल था इसनिये मैं हो वेरागी, मैं हो वेरागी भाई को मुझे मारने का अधिकार है क्योंकि मेरी जान भाई ने ही बचाई है भाई को मुझे मारने का पूरा राइट है रभ भाई को क्या यह सिक्सपक बाई तो कपका करके छोड़ चुके हैं तुम तो मुश्मेट होगा अगर मेरी मौत से ही आपको खुशी मिलती है तो मारती ही मुझे भाई एक बार फिर आपने मेरी जान बचाई नहीं प्लीज इसे मेरी हेल्प मत समझो तुम्हें अपना आदमी समझ कर मैंने बचाया है एक बार तुम्हें बचा कर मेरी जिंदगी प्लैटफॉर्म बन गई है अब मेरा पीछा करना छोड़ दो प्लीज यार प्लीज आपने आपकी जान बचाने के लिए छोशिए क्या करों तो यार तुसमस्ता क्यों नहीं के इस तरह क्या देख रहा है तो इतने दिनों ते केई सोच रहा था नहीं कि मेरे साथ क्या करेगा इस्थ ने तुम्हें पुलीस आफिसर बना दिया कवे का और तुम्हारा कोई लिंक ज़रूर है तेरी जिन्दगी को प्लैटफार्म नहीं यूनिफार्म दिया इसने है और यह सब इसने मेरे साथ मिलकर किया है मैं इसका चाचा हूँ एक दिन तु उसका पाली गुंडे से डर कर भागा था ना वो टू के रन पुलिस ग्राउंड में जो कुछ भी तुने किया वह सब फिस्कल टेस्ट था तुम जो उस दिन मुझे मारने आए थे एक्जाम के हॉल में वो तुम्हारा रिटेंट टेस्ट था आज सिर्फ तुम्हारी इंगेजमेंट ही नहीं हुई पुलिस इंटरव्यू भी हुआ डिपार्टमेंट के द्वारा कियेगे सारे टेस्ट में तुम फिट हो अभी तुम और मैं सेम डिपार्टमेंट पे हैं यह लो तुम्हारा ट्रेंणिंग ओडर तुमने यह सब क्यों किया उस भावानी को मारने आये थे तब आपने कौन सी ड्रेस पहने थी जरा याद करो ना भाई उस ड्रेस में आप अच्छे लग रहे थे मुझे लगआ पुलिस वाले हैं लेकिन यहां आने के बाद बता चला कि पुलिस खुद आपको ढूंड़ रही है आपने मेरी मदद की ना भाई इसलिए मैंने आपके साथ यह सब किया आपको मैंने पुलिस वाला बना दिया और आपकी जिन्देगी सुधर गई असल में ये तरे साथ क्या करना चाहता तुझे कुछ पता भी है पूलीस बनाना चाहता है तुझे खतम कर दे से खतम कर दे तुम लोग को देख के बहुत खुशी हो रही है तुम लोगों के लिए चाय बनाओ क्या वन बाइफ झाल असल में डूलीस बनाओ कर दो